Welcome to my channel. आज हम पढ़ने जा रहे हैं volume of solid of revolution. जब हमारी कोई आर्क या कर्व है किसी फिक्स लाइन या किसी भी एक्सिस के अबाउट रिवॉल्व करती है तो एक सॉलिड जनरेट करती है। उस सॉलिड की जो वॉल्यूम होगी वो हमारी कहलाती है volume of solid of revolution. आज हम पढ़ने जा रहे हैं volume of solid of revolution in case of Cartesian curves. अगर हमारी कार्टेशियन इक्वेशन दे रखी किसी कर्व की, उससे जो कर्व फॉर्म होती है, जब वो हमारी किसी एक्सिस या किसी लाइन के अबाउट रिवॉल्व करती है तो जो सॉलिड जनरेट होगा उसकी वॉल्यूम किस तरीके से फाइंड कर सकते हैं वो आज हम देखने वाले हैं। तो हमारे पास फर्स्ट केस कंसिडर कर लेते हैं, if y is equal to f x is the equation of curve, right. हम इक्वेशन दे रखी है कर्व की y is equal to f x, then volume of solid generated by curve by revolution about x axis in between the limits x is equal to a and x is equal to b is given by. एक हमारे पास कर्व की इक्वेशन दे रखी है y is equal to f x, हमारे पास कर्व की इक्वेशन है। ये जो हमारी कर्व है, ये जब हमारी कर्व एक्स एक्सिस के अबाउट रिवॉल्व करती है, एक्स एक्सिस के अबाउट जब हमारी कर्व कुछ इस तरीके से रिवॉल्व करेगी, जो हमारी curve y equal to f x, x axis के अबाउट कुछ रिवॉल्व करती है इस तरीके से, तो वो एक सॉलिड जनरेट करती है। उस सॉलिड की volume between the limit x is equal to a and x is equal to b हम किस तरीके से दे सकते हैं, that is v is equal to integration of pi y square. Pi y square, एक पाई वाई स्क्वायर हो गया, ये आपको मैं ग्राफिकली समझा देता हूँ। तो यहाँ पर हम कंसिडर कर लेते हैं कि ये हमारी एक्स एक्सिस है, ये अपनी वाई एक्सिस है, कुछ इस तरीके से, और ये अपना ओरिजिन है, इस तरीके से कंसिडर कर लिया। हमारी ये कर्व कंसिडर कर ली, ये हमारी एक्स एक्सिस है और ये हमारी कर्व है। जब वो इसके अबाउट कुछ इस तरीके से रिवॉल्व करती है तो एक सॉलिड जनरेट करती है, राइट। तो इस तरीके से रिवॉल्व करेगी तो एनी टाइम उसकी पोजीशन कुछ इस तरीके से होगी, तो ये एक टाइप का सॉलिड यहाँ पर जनरेट हो जाता है, राइट। ये जो सॉलिड जनरेट होगा तो इसका एक स्मॉल पोर्शन कंसिडर कर लेते हैं, वो एक डिस्क टाइप में ही हमारे सामने आता है और डिस्क का सरफेस एरिया होता है पाई वाई स्क्वायर आएगा और इनटू में उसकी thickness small thickness d x मान ली तो उसकी वॉल्यूम आ गई। उस वॉल्यूम को x is equal to a और बी के बीच में अगर हम इंटीग्रेट कर देते हैं तो जो पूरा सॉलिड है उसकी वॉल्यूम आ जाती है, that is v is equal to integration from a to b pi y square into में d x, right. Next question देखते हैं। अगर हमारी इक्वेशन कुछ इस तरीके से है, that is x is equal to f y is the equation of curve, जो कर्व की इक्वेशन है वो हमारी कुछ इस तरीके से, that is x is equal to f y, then volume of solid generated by the curve by revolution about y axis between the limit y is equal to c and d. That means अब ये केस हो सकता है कि ये हमारा जो सॉलिड है वो वाई एक्सिस के अबाउट कुछ इस तरीके से रिवॉल्व कर सकता है, तो जो सॉलिड जनरेट होगा between the limit y is equal to c and d के बीच में हम कुछ इस तरीके से दे सकते हैं, that is v is equal to integration within the limit c to d pi x square into में डी आई वाई। ये हमारा वॉल्यूम आ जाता है जब हमारी जो कर्व है वो वाई एक्सिस के अबाउट रिवॉल्व करती है और between the limit y is equal to c and d के बीच में अगर हमें उसकी वॉल्यूम फाइंड करनी है तो वो हम कुछ इस तरीके से दे सकते हैं, राइट। ये भी केस बन सकता है कि हमारी जो कर्व है वो किसी लाइन के अबाउट भी रिवॉल्व कर सकती है, तो उस थर्ड केस देख लेते हैं। थर्ड केस आता है that is volume generated by revolution about any line. Means हमारी जो कर्व है वो किसी लाइन के अबाउट भी तो रिवॉल्व कर सकती है।
Let curve A B revolve about line O S. एक हमने ओ एस लाइन है वो हमने कंसिडर कर ली और ये जो ए बी कर्व है, जो कर्व है वो कुछ इस तरीके से इस लाइन के अबाउट रिवॉल्व करती है, राइट। ये हमारी ओ एस लाइन होगी और ये हमारी कर्व है वो कुछ इस तरीके से इसके अबाउट रिवॉल्व करती है। तो जो वो सॉलिड जनरेट होगा उसकी वॉल्यूम कैसे दी जा सकती है? तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, एक्स वाई प्लेन में ये ओ एस लाइन है और ये ए बी हमारी कर्व है। इस ए बी पर हमने कोई एक आर्बिट्रेरी पॉइंट कंसिडर कर लिया जिसके कोऑर्डिनेट एक्स और वाई है। तो यहाँ से हमने एक परपेंडिकुलर ड्रा किया ओ एस पर, राइट। तो ये हमारा एम पॉइंट पर एक परपेंडिकुलर है। जब ये इसके अबाउट रिवॉल्व करती है तो एनी टाइम कुछ इसकी पोजीशन इस तरीके से आएगी। That means ये यहाँ पर एक स्मॉल एलिमेंटली अगर हम कंसिडर करते हैं तो ये एज अ रेडियस वर्क करती है, पूरा डिस्क फॉर्म होगा जहाँ पर PM as a radius work करती है। That means pi PM का स्क्वायर क्या होगा, उसका एरिया इनटू में स्मॉल थिकनेस है, D O M, O M length का differentiation means small thickness, small part ले लिया तो ये हमारा वॉल्यूम आ गई। ये जो यहाँ पर disc disc type structure form होता है वो उसकी वॉल्यूम आ गई। उसको अगर हम ओ से एस के बीच में, ओ से एस के बीच में इंटीग्रेट कर देते हैं तो होल लेंथ के अलोंग जो उसकी पूरी वॉल्यूम है सॉलिड की टोटल वॉल्यूम वो हमारे सामने आ जाती है, राइट। तो ये हमारा जनरल फॉर्मूला होता है। ये ओ एस एक्सिस है वो एक्स एक्सिस के पैरेलल हो सकती है या वाई एक्सिस के पैरेलल हो सकती है, तो और केस भी बन जाते हैं। अगर हमारी ये दी गई लाइन है वो पैरेलल है वाई एक्सिस के, वाई एक्सिस के पैरेलल है, that means कुछ इस तरीके से है यहाँ पर, तो उसकी इक्वेशन क्या होगी, उसकी इक्वेशन होगी x is equal to k, right. X is equal to k उस लाइन की इक्वेशन होगी। इन that case जो हमारी पी एम लेंथ होगी, पी एम जो डिस्टेंस होगी वो किसके इक्वल आएगी, एक्स माइनस के का होल स्क्वायर। तो वॉल्यूम का फॉर्मूला जाएगा v is equal to integration within the limit c to d pi x minus k whole square into में डी वाई, ये हमारा फॉर्मूला बन जाता है। नेक्स्ट ये भी बन सकता है कि हमारे जो एक्सिस, ये जो लाइन है वो पैरेलल टू एक्स एक्सिस हो। अगर हमारी दी गई लाइन है वो पैरेलल है एक्स एक्सिस के, इन that case हमारी इक्वेशन ऑफ लाइन क्या दी गई होगी, y is equal to h, कुछ इस फॉर्म में हमारे पास इक्वेशन ऑफ लाइन दे रखी है, तो हमारी वॉल्यूम आ जाएगी v is equal to integration from a to b pi y minus h whole square into में डी एक्स। तो ये अलग अलग टाइप से हम वॉल्यूम है किसी लाइन के अबाउट अगर करो रिवॉल्व कर रही है, किसी एक्सिस के अबाउट रिवॉल्व कर रही है, तो उसकी वॉल्यूम किस तरीके से फाइंड आउट कर सकते हैं, उनके अलग अलग फॉर्मूले मैंने आपको बता दिए हैं। अब आइए इससे रिलेटेड एग्जाम्पल कर लेते हैं। Find volume generated by revolution of the loop of curve whose equation is this about x axis. हमारे पास एक कर्व की इक्वेशन दे रखी है, इस कर्व की जो लूप है जब वो एक्स एक्सिस के अबाउट रिवॉल्व करती है तो जो सॉलिड फॉर्म होता है उसकी हमें वॉल्यूम फाइंड करनी है, राइट। तो हमारे पास जो इक्वेशन है उसे कुछ इस तरीके से लिखा जा सकता है, y square is equal to x square into three a minus x, ये डिवाइड में आ जाएगा ए प्लस में एक्स। इसमें देखते हैं अगर हम x को जीरो पुट करते हैं तो y zero, that means curve origin से पास हो रही है। Y की हाईएस्ट पावर इवन है लेकिन x की हाईएस्ट पावर थ्री ओड है, that means curve is symmetric about x axis only, right. और y को अगर हम जीरो पुट करते हैं तो x की जीरो आ रही है और x की वैल्यू थ्री आ रही है, that means ओरिजिन से पास हो रही है, साथ साथ एक्स एक्सिस को थ्री ए पॉइंट पे इंटरसेक्ट कर रही है, तो ये एक टाइप की लूप फॉर्म और ये सिमेट्रिक अबाउट एक्स एक्सिस है, तो सेम ऐसी कर्व इसके नीचे भी लाई करेगी। अब ये जो अपनी कर्व है ये हमारी एक्स एक्सिस कंसिडर कर लेते हैं। ये कर्व अपनी कुछ इस तरीके से लूप है वो कुछ इस तरीके से रिवॉल्व करती है और एक सॉलिड जनरेट करती है। उस सॉलिड का हमें वॉल्यूम फाइंड करना है, राइट। तो इसे हम किस तरीके से फाइंड करेंगे, एक्स एक्सिस के अबाउट रिवॉल्व कर रही है, इन दैट केस हमारा फॉर्मूला होता है volume V is equal to integration from zero to three A, zero से थ्री ए की लिमिट के बीच में ये कर्व लाई कर रही है, पाई वाई स्क्वायर इंटू में डी एक्स होता है। वाई स्क्वायर की वैल्यू ये रही है, यहाँ पर पुट कर देते हैं तुम्हारे पास आ जाता है v is equal to pi integration from zero to three A x square into three A minus x divided by a plus x into में डी एक्स। इसके अंदर मल्टीप्लाई करेंगे तुम्हारे पास आएगा v is equal to pi integration from zero to three A three A x square minus में एक्स क्यूब डिवाइडेड बाय में ए प्लस एक्स। जब इससे न्यूमिनेटर को डेनोमिनेटर से अगर हम डिवाइड कर देते हैं तो हमारे पास आ जाता है v is equal to pi integration from zero to three a minus x square plus four a x minus four a square plus four a cube divided by में ए प्लस एक्स इंटू में डी एक्स आ जाता है। इसका अगर हम इंटीग्रेशन करते हैं तो पावर में एक ऐड कर दिया, पावर से डिवाइड कर दिया तो आ गया माइनस के x cube divided by three. यहाँ पर भी पावर में एक ऐड कर दिया, पावर से डिवाइड कर दिया तो हमारे पास आ गया four a square divided by में टू। यहाँ पर भी एक्स मल्टीप्लाई में आ जाता है minus four a square of x. यहाँ पर क्या आएगा फोर ए क्यूब कांस्टेंट है, वन बाई एक्स क्या होता है लॉग एक्स होता है तो आ गया log a plus x, upper limit three है लोअर लिमिट जीरो है। ये वैल्यू इसमें पुट करते हैं तो हमारे पास आ जाता है v is equal to pi nine of a cube plus eighteen a cube आएगा। यहाँ पुट करने पर यहाँ पर पुट करेंगे माइनस के ट्वेल्व ऑफ ए क्यूब और यहाँ पर पुट करेंगे तो हमारे पास आएगा four a cube log four of a, लेकिन जीरो पुट करेंगे तो ये तीनों टर्म जीरो होगी, लेकिन इसकी वैल्यू क्या आ गई माइनस के four a cube log of a आ जाता है। इसको अगर हम सोल्व करते हैं इन तीनों टर्म को तो हमारे पास आता है माइनस के थ्री ए क्यूब, यहाँ पर फोर ए क्यूब कॉमन ले लिया तो हमारे पास आ गया लॉग फोर ए माइनस में लॉग ऑफ ए, और इसकी वैल्यू क्या होती है लॉग ए माइनस में लॉग बी क्या होता है log a divided by b होता है, तो वो पुट करते हैं तो हमारे पास वी आ गया v is equal to pi into में माइनस के three a cube plus four a cube log of four. Log four को क्या लिख सकते हैं, फोर को हम लिख सकते हैं टू का स्क्वायर लिखा जा सकता है, और ए क्यूब थ्रू आउट द हम ब्रैकेट से कॉमन ले लेते हैं तो हमारे पास आ गया v is equal to pi a cube into में माइनस के three plus four a four log two का स्क्वायर। ये पावर ऊपर होती है, पावर आगे आ जाती है, दैट मीन फोर टू ज़ा एट हो जाएगा यहाँ पर। V is equal to pi a cube mine into में माइनस के three plus eight log two. ये हमारे पास रिक्वायर्ड वॉल्यूम आ जाती है जब हमारी लूप है वो एक्स एक्सिस के अबाउट रिवॉल्व करती है। Thank you.